नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna. आज हम लोग पुनः इस वीडियो के माध्यम से वर्ग दस गणित का अध्याय दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म से संबंधित महत्वपूर्ण सूत्र और इस सूत्र की सहायता से प्रश्नों का समाधान किस प्रकार से किया जाएगा उसकी जानकारी प्राप्त करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके उन सूत्र को सीखते हैं और उस सूत्र की सहायता से जो प्रश्न का सॉल्यूशन होगा उसकी भी जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म है। तो सबसे पहले हम लोग समझें कि दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का जो व्यापक रूप है, सामान्य रूप है, उसकी जानकारी प्राप्त करें। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म का व्यापक रूप इस प्रकार से होगा, A x plus B y plus C equal to zero, D x plus E y plus F equal to zero. यह पहला समीकरण युग्म है, उसके बाद यह दूसरा समीकरण है, यानी कि दो चर वाले रैखिक समीकरण का यह जोड़ा है। तो यहाँ पे हम लोग इस समीकरण को मुख्य रूप से पांच विधि के आधार पे हल करने के लिए सीखेंगे, लेकिन जो मुख्य विधि होगी उस विधि को ही समझने का प्रयास करेंगे जो समान रूप से पूछा जाता है। तो यह दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म को मुख्य रूप से पांच प्रकार से हल किया जा सकता है। हल के पांच विधियां। पहली विधि है तुलनात्मक, तुलनात्मक विधि। उसके बाद दूसरी विधि इसका है प्रतिस्थापन, प्रतिस्थापन विधि। उसके बाद तीसरा लुप्तीकरण, लुप्तीकरण विधि। चौथा है वज्र गुणन विधि और पांचवा है अनुपात निर्णय विधि, अनुपात निर्णय विधि। तो मुख्य रूप से यह तुलनात्मक विधि, उसके बाद दूसरा प्रतिस्थापन विधि, लुप्तीकरण विधि और वज्र गुणन विधि से ही दो चर वाले रैखिक समीकरण का जो युग्म है उसका हल निकाला जाता है। तो मुख्य रूप से चार विधियों को हम लोग समझेंगे संक्षेप में, लेकिन सबसे पहले इससे संबंधित दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण सूत्र है, उस सूत्र की जानकारी ले लेते हैं। उसके बाद उसका उदाहरण लेकर के उस सूत्र से संबंधित जो उदाहरण होगा उसको समझेंगे। तो दो चर वाले रैखिक समीकरण में हल होने का शर्त समझ लें। हल होने का शर्त, यानी हल होने के लिए क्या कंडीशन है। तो यह दो चर वाले रैखिक समीकरण का समान रूप है, A x plus B y plus C equal to zero, D x plus E y plus F equal to zero है। तो इसका शर्त नंबर एक हम लोग समझें। शर्त नंबर एक, यदि ए बटे डी यानी एक्स का गुणक ए और एक्स का गुणक यहाँ पे डी है, वाई का गुणक बी है और वाई का गुणक ई है, तो इसको इस प्रकार से लिखेंगे, यदि ए बटे डी यानी कि इसका एक्स का गुणक बटे एक्स का गुणक दूसरा समीकरण का, तो ए बटे डी और यह बराबर नहीं हो बी बटे ई का, तो समीकरण का एक और केवल एक हल होगा। इसे पूछा जाता है कि यदि समीकरण का एक और एक केवल हल हो तो यह विरोधी है या अविरोधी, तो इसमें अविरोधी हो जाता है। उसके बाद शर्त नंबर दो यानी कंडीशन नंबर दो में यदि ए बटे डी यानी ए बटे डी बी बटे ई बराबर है और बराबर है सी बटे एफ, तो समीकरण का अनगिनत यानी कि अनेक हल, अनगिनत हल होगा और यह भी अविरोधी युग्म कहलाता है, अविरोधी युग्म। उसके बाद इसका तीसरा कंडीशन है, तीसरा शर्त, यदि ए बटे डी बराबर है बी बटे ई और बराबर यानी does not equal to C बटे एफ, सी बटे एफ के बराबर नहीं है, दोनों आपस में बराबर है, लेकिन इसका अगला पार्ट जो तीसरा पार्ट है सी बटे एफ, यह इक्वल टू नहीं है, तो समीकरण का कोई हल नहीं होगा। क्लियर है? अब इसी में पूछा जाता है कि ग्राफ विधि से हल करने के लिए, यानी ग्राफ जिसे हिंदी में आलेख कहा जाता है, जी आर ए पी एच, इस तरह से लिखेंगे, ग्राफ विधि से हल करना। तो इसी कंडीशन लेकर के चलेंगे, कंडीशन नंबर फर्स्ट। तो फर्स्ट में हम लोग देखें कि ए बटे D does not equal to B बटे ई है, तो समीकरण का एक और केवल एक हल है, यानी कि ओ विरोधी है। तो जब ग्राफ खींचेंगे तो ए बटे D does not equal to B बटे ई होता है, तो हमें ग्राफ खींच करके देखना है, या तो इस अनुसार से देखेंगे बिना ग्राफ का। तो यदि ग्राफ में पहले समीकरण के लिए यानी इस समीकरण के लिए एक रेखा जाएगी, उसके बाद दूसरे समीकरण के लिए एक रेखा जाएगी, यानी कि एक रेखा दूसरी रेखा को प्रतिच्छेद करे तो यह हो गई प्रतिच्छेदी। तो ऐसी स्थिति में इसका एक और केवल एक हल होगा। उसके बाद कंडीशन नंबर टू की चर्चा करें तो इसमें यदि एक रेखा ग्राफ जब खींचेंगे तो पहले समीकरण के लिए एक रेखा पुनः यानी एल रेखा हुई, पुनः इसी रेखा पे दूसरी रेखा चढ़ करके जाती है एम रेखा, तो एक दूसरे पर संपाती हो रही है, यानी कि यह हो जाती है संपाती। तो ऐसी स्थिति में समीकरण का अनेक हल होगा। और उसके बाद तीसरा कंडीशन है कि यदि एक रेखा इस तरह से गई हो, एल रेखा, यानी पहले समीकरण के लिए, पहले रैखिक समीकरण के लिए, उसके बाद दूसरे रैखिक समीकरण के लिए दूसरी रेखा इसके समानांतर गई हो, तो यह हो गई समानांतर रेखा, यानी कि समांतर रेखा, तो इस समीकरण का कोई हल नहीं होगा।
कोई हल नहीं होगा। इसे यहीं पे क्लियर हम लोग कर लेते हैं। ए बटे D does not equal to B बटे ई हुआ तो समीकरण का एक और केवल एक हल हो गया, तो यह ओ विरोधी हो चुका है, यानी कि इसका ग्राफ इस प्रकार से जाएगा, प्रतिच्छेद करेगा, प्रतिच्छेदी, तो यह हो गया एक और केवल एक हल। और कंडीशन नंबर दो में यदि तीनों आपस में बराबर हो तो बराबर हो तो अनेक हल होता है, तो इसका ग्राफ एक रेखा गई एल, इसके बाद इसी पर दूसरी रेखा जा कर के चली जाती है एम, तो यह संपाती कहलाती है। और संपाती में आप समझ ही रहे हैं कि इसका अनगिनत हल होगा। कंडीशन थ्री में हम लोग चर्चा किए कि इस प्रकार से हो ए बटे डी बराबर बी बटे E does not equal to C बटे एफ, तो ऐसी स्थिति में इस समीकरण का कोई हल नहीं है। इसका अर्थ है कि जब ग्राफ खींचा जाता है तो एक रेखा एल गई, दूसरी रेखा एम गई और दोनों आपस में समांतर होती है, और जब समांतर होगी तो यह कोई भी हल को नहीं दर्शाएगा, तो यह रेखा समांतर होगी, यानी कि इसका कोई भी हल नहीं होगा। तो इस प्रकार से हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण में हल होने का क्या कंडीशन है, ग्राफ विधि से और उसके बाद सामान्य विधि से इसको हम लोग सीखें। अब हम लोग समझते हैं एक उदाहरण लेकर के कि तुलनात्मक विधि से किस प्रकार से एक्स वाई का मान निकालेंगे, प्रतिस्थापन विधि से, उसके बाद लुप्तीकरण विधि से, और अंततः हम लोग वज्र गुणन विधि के लिए क्या सूत्र है उसको भी समझ लेंगे। अब एक उदाहरण यहाँ पे हम लोग समझें। एक समीकरण हम लोग लेते हैं two x plus three y equal to eight, three x minus four y equal to minus five. तो यह समीकरण फर्स्ट हो गया और यह समीकरण सेकंड हो गया। हम लोग तुलनात्मक विधि से समझने का प्रयास करते हैं। पहली विधि से, यानी कि तुलनात्मक विधि। तो समीकरण एक में दिया हुआ है two x plus three y equal to eight. अब x का वैल्यू रखना है लेफ्ट हैंड में, तो इसको ऐसा लिखेंगे two x equal to eight और यह प्लस थ्री वाई है, इसको राइट हैंड में देंगे तो माइनस थ्री वाई हो गया। उसके बाद x बराबर टू को भेजिए, गुना में है तो यह भाग हो जाएगा आठ माइनस थ्री वाई बटे दो, इसको मान लेते हैं समीकरण नंबर तीन। इसके बाद आगे समीकरण दो को भी x के रूप में लिखेंगे, तो समीकरण दो मेरा यह है three x minus four y equal to minus five या three x equal to minus five या माइनस फोर वाई है तो बराबर के साइड में जाने के बाद प्लस फोर वाई हो गया, या x equal to minus five plus four y और तीन इसमें भाग लग जाएगा, यह हो गया समीकरण चार। अब देखिए समीकरण तीन और समीकरण चार, x का ही यह वैल्यू दे रहा है, x का ही यह वैल्यू दे रहा है, तो दोनों x का वैल्यू है, मतलब दोनों आपस में x x बराबर है, तो इसका राइट हैंड भी आपस में बराबर हो जाएगा। इसको लिखेंगे क्लियर रूप से समीकरण तीन तथा चार से, तो तीन है x बराबर उतना, यानी कि आठ minus three y by two equal to और पाँच चार यहाँ पे है minus five plus four y by three. अब यहाँ पे वज्र गुणन करना है, यानी इतना गुना इतना तीन, उसके बाद इतना गुना इतना, यानी कि यह क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाता है। तो थ्री इंटू आठ minus three y equal to two into minus five plus four y. इसको अंदर कीजिए तीन को, तो तीन अठी चौबीस, तीन तिया नौ, और यह हो गया माइनस दो पंचे दस, फिर चार दूनी आठ। Y को लेफ्ट हैंड में ले लेते हैं तो माइनस नाइन वाई, उसके बाद प्लस आठ वाई है तो माइनस आठ वाई माइनस दस, और यह प्लस चौबीस है उसको राइट हैंड में भेजिए तो माइनस चौबीस, ये दोनों आपस में जुट जाएगा, नौ आठ माइनस सत्रह वाई, और यह जुटेगा तो चार चौंतीस, माइनस माइनस कैंसिल, इसलिए y बराबर चौंतीस बटे सत्रह, सत्रह गुना में है, भाग में हो गया, कटा दीजिए, सत्रह दूनी चौंतीस, यानी इसका y का वैल्यू दो आ चुका है। अब यह जो y का वैल्यू दो है यह किसी भी समीकरण में, यानी यहाँ भी रख सकते हैं, तीसरा में भी, चौथा में भी, या तो फिर एक और दो किसी भी समीकरण में आप रखिएगा y का वैल्यू तो x का वैल्यू आ जाएगा। तो सिंपल है, समीकरण तीन में ही रखते हैं। समीकरण तीन से x बराबर आठ minus three y by two है, तो आठ माइनस थ्री और y का यहीं पे वैल्यू दो रखेंगे गुना में, आठ तीन दूनी छः, दो, दो बटे दो, आठ में से छः गया दो बटे दो, यह कट जाएगा यानी कि वन, इसलिए x बराबर वन आ चुका है। तो इस विधि से हम लोग हल किए जो कि थी तुलनात्मक विधि। अब आगे हम लोग प्रतिस्थापन विधि से इसको हल करते हैं। प्रतिस्थापन विधि यह दूसरा है, प्रतिस्थापन विधि। तो प्रतिस्थापन विधि में समीकरण एक से चले, समीकरण एक से two x plus three y बराबर आठ है, या टू एक्स इक्वल टू आठ माइनस प्लस थ्री वाई है, उसको राइट हैंड में भेजे तो थ्री वाई यानी कि x बराबर प्राप्त हो गया आठ माइनस थ्री वाई और इसमें डिवाइड दो से होगा। इसको भी मान लेते हैं समीकरण तीन। अब समीकरण दो इसमें x का वैल्यू रख देंगे तो समीकरण दो है three x minus four y equal to minus five, तो x का वैल्यू तो थ्री और x में गुना का संबंध है, यहाँ पर x का मान रखिए आठ minus three y by two बटे दो minus four y equal to minus five. अब इसको गुना कर लीजिए, सुगम होगा, तीन अठी चौबीस, तीन तिया नौ वाई बटे दो और माइनस फोर वाई, कुछ नहीं तो एक कर लेते हैं, बराबर माइनस फाइव। बहुत सुगम विधि से इसको हल करते हैं, एक एक स्टेप बाय स्टेप।
अब यह भिन्न का घटाव हो गया, दो लघुत्तम, दो और एक का लघुत्तम दो, तो यह हो गया चौबीस माइनस नाइन वाई और यह चार दूनी आठ y equal to minus five. चौबीस माइनस नाइन वाई माइनस आठ वाई तो माइनस नौ आठ सत्रह वाई, और यह जो दो भाग में है इसको उधर भेज दीजिए तो पाँच दूनी दस, माइनस दस हो गया, या माइनस सत्रह वाई बराबर माइनस दस, और यह प्लस चौबीस है इसको भेजिए फिर उधर राइट हैंड में, तो माइनस चौबीस माइनस सत्रह वाई तो माइनस चौंतीस, माइनस माइनस कटा दीजिए, इसलिए वाई बराबर चौंतीस सत्रह गुना में है, यह भाग हो जाएगा सत्रह दूनी चौंतीस, यानी कि y का वैल्यू दो प्राप्त हो गया। अब इस y का मान समीकरण तीन में रख दीजिए, x का वैल्यू प्राप्त हो जाएगा। तो समीकरण तीन से तो x बराबर है आठ माइनस थ्री वाई बटे टू, तो आठ माइनस थ्री और y का वैल्यू इसी जगह दो रखना है बटे दो, आठ तीन दूनी छः बटे दो, यानी कि दो बटे दो कट करके वन हो गया, अर्थात x बराबर वन प्राप्त हो गया। x बराबर वन और y बराबर टू प्राप्त हुआ था यहाँ पर देखिए इस तरह से। तो यह हो गया प्रतिस्थापन विधि। अब हम लोग लुप्तीकरण विधि से इसको हल करने की विधि सीखते हैं। तीसरा नंबर यहाँ पे आ चुके हैं, लुप्तीकरण विधि। लुप्तीकरण विधि समीकरण यही है। तो लुप्तीकरण विधि में देखा जाता है कि आप y y part को समान कीजिए या तो फिर x x को कीजिए। तो यहाँ थ्री वाई है, यहाँ फोर वाई है, तो इसका चार इसमें गुना करते हैं समीकरण एक में, और यह जो तीन है इसमें गुना कर देते हैं। और देखा जाता है कि यह यदि चिन्ह समान रहे तो घटाने पर, चिन्ह यदि भिन्न भिन्न रहे, अलग अलग है, प्लस माइनस, तो उस स्थिति में जोड़ने पर। तो इसको लिखना है आपको समीकरण, हम नहीं लिखेंगे, ज़्यादा समय लगेगा। इसमें लिखा जाता है कि समीकरण एक में चार से तथा समीकरण दो में तीन से गुना कर जोड़ने पर, तो डायरेक्ट करेंगे, चार दूनी आठ एक्स, चार तिया बारह वाई और आठ चौक बत्तीस, फिर तीन तिया नौ चार तिया बारह वाई और पाँच तिया माइनस पंद्रह हो गया। जोड़ने पर यह प्लस था ऊपर में, प्लस और माइनस कैंसिल हो चुका, तो नौ आठ सत्रह एक्स बराबर, इसमें से घटाइएगा इसको तो यह बत्तीस में से पंद्रह घटाने के बाद सत्रह बचेगा, यानी कि एक्स बराबर सत्रह बटे सत्रह कट करके वन प्राप्त हो गया एक्स का वैल्यू। अब इस एक्स का मान समीकरण एक में रखने पर या समीकरण दो में किसी में भी रख सकते हैं। समीकरण एक में एक्स का मान रखने पर तो समीकरण एक है two x plus three y equal to eight, तो टू इंटू एक्स का वैल्यू वन रखेंगे, three y equal to eight, या दो गुना एक दो, three y eight, three y बराबर एट, या प्लस दो है इधर माइनस दो हो गया, थ्री वाई बराबर छः होगा, आठ में से दो घटेगा, यानी कि y बराबर छः बटे तीन, तीन दूनी छः, इसलिए y बराबर दो हो गया। तो यह हम लोग लुप्तिकरण विधि से हल करने के लिए सीखे। अब आगे वज्र गुणन विधि से सीखेंगे, जो अति महत्वपूर्ण विधियां हैं। इस विधि से प्रायः पूछा जाता है प्रश्न, दो चर वाले रैखिक समीकरण दिया रहेगा और कहेगा वज्र गुणन विधि से आपको हल करना है। तो इसके लिए एक सूत्र हम लोग समझते हैं वज्र गुणन विधि के लिए। वज्र गुणन विधि डायरेक्ट यह समझ में आ जाएगा और उसके बाद एक्स और वाई का वैल्यू निकल जाता है डायरेक्ट। तो यह समीकरण है a x plus b y plus c equal to zero, यह सामान्य समीकरण है, general form. D x plus E y plus f equal to zero है। तो इसमें देखिए एक्स का वैल्यू हमें ज्ञात करना है, तो इस पार्ट को ढकेंगे, इस पार्ट को ढक दिए, देख रहे हैं इस पार्ट को, यानी कि ए वाला पार्ट को ढकेंगे, इस वाले भाग को, और इसके बाद बी एक्स, बी एक्स नहीं एफ है, B F minus E C equal to, फिर वाई का वैल्यू के लिए वाई बटे, जब वाई करेंगे तो बीच वाले पार्ट को ढकेंगे, यानी ये बीच वाला भाग। उसके बाद ध्यान देना है जब वाई रहे तो यहाँ से लेंगे नीचे से, इसमें क्या किए थे एक्स में ऊपर से यहाँ एफ में गुना किए थे, लेकिन जब वाई को ढकेंगे वाई का जो भाग निकलेगा तो नीचे से लेना है दूसरे समीकरण से, डी गुना सी यानी कि डी सी माइनस उसके बाद ए गुना एफ और उसके बाद वन बटे इस पार्ट को ढकेंगे तो यह फिर उसी प्रकार से होगा A E minus D B. अब देखिए यह पहला भाग, यह भाग और अंतिम भाग दोनों लेकर के चलेंगे तो प्रथम और अंतिम भाग से तो x बटे B F minus E C बराबर वन बटे A E minus D B. इसको जब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा तो यह इस प्रकार से प्राप्त हो जाएगा, x बराबर भाग में है ऊपर चल जाएगा गुना में, B F minus E C बटे A E minus D B, यह x का वैल्यू यहीं से प्राप्त हो जाएगा। इसी प्रकार से दूसरा पद और अंतिम पद लेंगे, यानी कि दूसरा पद और अंतिम पद, तो इसमें प्राप्त होगा क्या, चलिए लिखते हैं, क्लियर हो जाएगा। Y बटे D C minus A F बराबर वन बटे A E minus D B, और इसमें वैल्यू निकालिएगा तो y का उसी प्रकार से प्राप्त होगा, y बराबर यह भाग वाला ऊपर चला जाएगा यानी D C minus A F बटे A E minus D B, इससे y का वैल्यू प्राप्त हो जाएगा। अब देखिए इस समीकरण को कैसे हल करते हैं, उदाहरण यह है, तो इसको इस प्रकार से लिख लेंगे, two x plus three y, यह प्लस आठ है, इसको लेफ्ट हैंड में लाइए तो माइनस आठ इक्वल टू जीरो, क्योंकि मेरा रूप यह है, इस रूप में लाना है, जीरो करना है। इसको भी कीजिए, three x minus four y, ये माइनस फाइव है, इसको इधर लेंगे तो plus five equal to zero. अब क्लियर है, A B C D E F, A बराबर दो, बी बराबर तीन, सी बराबर माइनस आठ, यदि माइनस चिन्ह रहे तो माइनस इसे जरूर लेंगे। उसके बाद डी बराबर तीन, ई बराबर माइनस चार, यहाँ पे माइनस चार है, और एफ बराबर पाँच होगा। अब डायरेक्ट इसमें वैल्यू रखिए, एक्स बराबर इतना है, इसमें बी एफ है, चलिए इसी जगह हम कर लेते हैं, आप समझ लीजिएगा। तो बी गुना एफ, बी गुना एफ यानी तीन गुना पाँच, तीन गुना पाँच माइनस ई गुना सी, ई गुना सी यानी कि माइनस चार गुना माइनस, माइनस चार गुना माइनस आठ बटे ए ई, ए ई तो दो गुना माइनस चार माइनस डी, डी हो गया आपका तीन गुना और बी का वैल्यू है तीन। इसको आगे हल करें, पाँच तिया पंद्रह माइनस माइनस प्लस और प्लस माइनस माइनस आठ चौक बत्तीस। उसके बाद इसको कीजिए माइनस चार और दो तो माइनस चार दूनी आठ, तीन तिया नौ। उसके बाद माइनस बत्तीस में से पंद्रह घटाएंगे आप तो माइनस सत्रह होगा और नौ आठ या माइनस सत्रह, माइनस माइनस कैंसिल, सत्रह सत्रह भी कट गया, यानी कि एक्स बराबर वन वैल्यू आ गया। इसी प्रकार यहाँ भी y के वैल्यू के लिए इसका मान रखिएगा यहाँ से, तो यह भी y का जो मान आएगा वह प्राप्त हो जाएगा। तो हम लोग दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म में जो महत्वपूर्ण सूत्र था उसकी जानकारी प्राप्त किए और इस सूत्र की सहायता से जो प्रश्न बनता था, यानी कि जिन प्रश्नों का समाधान हुआ उसको हम लोग सीखने का प्रयास किए। बस आज के वीडियो में हम लोग इतनी ही चर्चा करने के लिए उपस्थित थे। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।